नमस्कार मित्रो आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल जीके हेलपी विद ज्यार्वी पर हार्दिक अभिनंदन एवम स्वागत है दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्तान हाई कोर्ट बरती 2019 से समंदित most important 35 कोस्टनों के बारे में ये सभी के सभी कोस्टन प्रतियोगी प्रिक्षाओं में आई हुए है आज अमरा जो टोपिक रहेगा राजस्तान के मुर्धन्य कवी एवम साहित्यकार राजस्तान की बासा और बोलियां इन से रिलेटिव ये 35 परसन है दोस्तों और इसी टोपिक से समंदित 30 कोस्टन पिछले वीडियो में अप्लोड किये थे अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रप्शन में मिलेगा वहां से देख लीजीगा चलिए स्टार्ट करते हैं आज का फरस्ट कोस्टन है आपके सामने कोस्टन है एतियासिक बगोलिक एवं बसा विज्यानिकों के आदार पर राजस्तानी की उत्पति मानी जाती है आरेस 1976 में ये कोस्टन पुछा गए है तो आपके लिए बहुत इम्पो्रट्र हो जाता है औप्शन है सोरस्ट्रे अप ब्रण से गुर्जर अप ब्रण से सोरसेनी अप बढ़न से नागर अप ब्रण से तो दोस्तो इसका दोस्तो इसोन बहुत पुछे जाएंगे क्कौनस रखना है जो माल भी बोली है यह जलावाड कोटा परताप गड़ यानि किसका ए ओप्सन राइट होजेगा यह भी कोस्चन दोस्तों पटवार एकजाम 2011 में पूछा गया है आप दोस्तों इन सभी कोस्चन को चेक भी कर सकते हैं इन एकजाम्स में यह कोस्चन पूछे गए है चलिए अगला कोस्चन है राजस्तान की मूल बासा कोन सी है द्यान देना दोस्तों मूल बासा तो राजस्तान की जो मूल बासा है वो है दोस्तों राजस्तानी यानि किसका ए ओप्सन राइट होजेगा यह भी कोस्चन पटवार एकजाम 2011 में पूछा गया है चलिए अगला कोस्टन है yapt ! 1969 में कुल कितनी राजस्तानी की बोलियां थी यह कुट्टन ग्राम शुवेख 2008 ग्जाम में पुछा गया ऐ ओपसन आपके सामने 33 बोलियां उ भॉ छब दोस्तों अगर बात किरें राजस्तानी बास अकी कुल जो बोलियां थी वह की तेतर, यानि किसका A option राइट हो जाएगा, चलिए next question है, उध्यपूर चितोडगर 76 में कौन सी बोली का परचनल है, उध्यपूर और चितोडगर, दोस्तों, यहाँ पर जो बोली पर चलिता है, वो है मेवाड़ी, कौन सी है मेवाड़ी यानि किसका ए ओप्सन है वो राइट हो जाएगा दोस्तो वीडियो को अपने मित्रूं के साथ ज़्यादा से ज़्यादा सेर करें अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जुरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी जुरूर कर ल मारना कुंबा थे इनके दवारा चार नाटकों की रचना के गए थी इन में से किर्तिस्तम लेक निसौर किस बस्ता का इन नाटकों में प्रियो की अगया था यह कुस्टिन पटवार एक्जाम दो prolongedरह में पूछा गया है तो दोस्तों इस में जो बस्तवाल के गे था वो थी मेवाड़ी यानि किसका A option right हो जगा चलिए अगला question है उद्यापूर बीलवाड़ा और चितोड़गड में अधिकांस बोली जाती है उद्यापूर बीलवाड़ा और चितोड़गड यह जो जिले यहाँ पर अधिकांस तै कौन सी बोली बोली जाती है तो याद रखना मेवा है दोस्टोब राजस्तान की जो पहली बोली है मेथ परण पूस्ए उप्षन के सामने मेवाड़ी भागड़ी थल्ली मेवाती तो इसका A option right हो जेगा मेवाड़ी जो बोली है यह मारवाड़ी के बाद्रज्ए की मेहतपूर्ण बोली है चलिए next question है सोटा चंद और मांडर किस बोली की सिलपगत विसेशताई है वह है यह कोस्टन भी पटवार एक्जाम 2011 में पूछे तो आपके सामने मारवाड़ी मालवी मेवाड़ी मेवाती तो दोस्तों इसका यह मारवाड़ी की यह विसेशताई है चलिए नेश्ट कोस्टन देखते हैं आठवी स्तावदिक के कुवल्य माला नाम गरंत में बारत की अठारा देशी बासाओं में मारवाड़ की बासा किस नाम से वियक्त की गई है दोस्तों जो कुवल्य माला गरंत है यह उदोतन सुरी द्वारा रचित है इसमें अठारा देशी बासाओं का जिकर किया गया है जो मारवणी मरू बसा मेवणी तो दोस्तों जो मारवाड की बसा है इस ग्रंत में मरू बणी के नाम से जिकर किया गया है यानि किसका A ओप्छन राइट हो जेगा चलिए next question पर चलते है गोडवाड़ी क्या है गोडवाड़ी क्या है ओप्सन आपके सामने है मारवाड़ी की उपबोली मेवाड़ी की उपबोली डूंड़ाड़ी की उपबोली मेवाती की उपबोली तो जोस्तो गोडवाड़ी या मारवाड़ी की उपबोली यानि किसका A option और वह उपवोले हैं जैसे विकानेरी थल्ली तो यह आपको ध्यान रखना है चलिए अगले कुस्टन पर चलते हैं राजस्तान की मरूबासा कहलाती है एपोर्टेंट कुस्टन है मरूबासा ओप्सन आपके सामने मारवाडी मेवाडी मेवाती जुंडाडी तो दोस्तों रा specifically which means two आपके सामने मीं दोस्तों तो दोस्तों यह बोली जती है जैपुर-दोसा-टोंक इंजिलों में और ममनेवाडी में बोली जाती है जब पुर्दोसा टोंक यानि किसका भी ए ओप्सन राइट हो जेगा है दोस्तों मैंने कल आपसे एक क्वेश्चन पूछा था जिसका जुआब लगबख स्टूडेंट्स ने गल्द दिया था तो आपको ध्यां रखना है अंतिम समय तक वो वीडियो देख किया संत दादू ने जो साहितिक रचने किये वो दोस्तों गुनडाड़ी बसा में किये और भी द्यां रखने दोस्तों सभी के सभी क्वेश्चन प्रीविए्ट से में पूछे गए तो इक्जाम्स में पूछेंगी तो इपर्टेंट हो जगता है आपके लिए वीडियो औ संब्दकोष के संपादक है राजस्तानी हिंदी संथिप्द संपादक है स्री सीटाराम लालास यानि किसका यह आपो उप्सन राइट हो जएगा नहीं कल मारवड़ी राजस्तान की मानक बोली के रूप में परसीद है मारवड़ी यानि किसका ए उप्सन राइट है और यह भी कोश्चन पटवार एक्जाम 2011 में पुछा गया है चलिए अगला कोश्चन है चेतावनी राज चुंगठिया नामक रचना किस क्रांती कारी द्वारा रचित की गई है द्यान देना दोस्तो बहुत इपोर्टन कोश्चन है और एक्जाम में अक्सर पूछा जाता है कि चेतावनी राज चुंगठिया नामक रचना किस क्रांती कारी द्वारा की गई है तो दोस्तों ये question बहुत बार exam में पुछा जाता है चाहिए SSE का exam हो चाहिए राजस्तान service relative कोई भी exam हो वहाँ पर ये question बहुत बार पुछा जाता है तो पांच पंतर के लेखेकते दोस्तों विश्णु सर्मा यानि किसका C option right है चलिए next question है LP tessitory समंदित है LP tessitory आपको बताना है दोस्तों किस समंदित है चारण साहिट्य से ग्रामीन दांचागत विकास से राजस्तानी चितरकला से राजस्तान के सवतंतरता आंदोलन से तो दोस्तों जो LP tessitory है ये चारण साहिट्य से समंदित है यानि किसका ए ओप्षन राइट हो जो दोस्तों जो LP tessitory है इनका जनम 13 दिसंबर 1883 को उदिन गाम इटली में हुआ था ये याद रखना उदिन गाम इटली में हुआ था और इनके जो मुर्तिव है वो 1919 में बिकानेर में हुई थी ये भी इपोर्टेंट है चलिए अगला कोस्टन है राष्ट्रे प्रसिद कवीता राष्ट्रे प्रसिद कवीता पिथल और पाथल की रचना किस ने की थी ओप्षन आपके सामने है इनके जनम 1919 में हुआ था सुजानगड चूरू में इनने दोस्तो आधुनिक काल का हिंदी और राजस्तानी बहसा का कवी का जाता है इनकी कवीता पिथल और पाथल राष्ट्रे प्रसिद कवीता यह भी आपको ध्यान रखना है दोस्तो बाल्य अवस्ता में कनियालाल सेठी है इन्होंने रमनियरा सोटा लिख्या रमनियरा सोटा और इनके द्वारा लिल्टांस यह ध्यान रखना है मैंने कल भी आपसे एक question पूछा था कि जमीनरों धनीकुन और मिंजर इनके लेखक कोन है तो इनके लेखक भी कने यलाल सेठिया ही थे चलिए इतने फेक्ट आपको इस question से याद रखना है और साथ ही दोस्तो इन 35 question में से आपके कुल कितने question राइट होते है यह भी comment box में जुरूर बताए ताकि यहां से आपका बल्यांकन भी हो जाएगा और आपकी इस topic से लेटिव कितनी तयारी है बहुत भी पता चल जाएगा ए चली अगला question केशरी सिंग्ग बारत के द्वारा रचित चयतावनी राद कुंग टिया अभी मैंने बताए decor गेसरी सिंग्ग बारत केृसरे में से रोका मारना परताप को फते सिंग्ग को अमसर को तो आपको बताने है दोस्तों किसको जाने से केसरी सिंग्ग भारत ने च को केसरी सिंग बारट ने इनके माद्यम से रोका था इसका जो बी ओप्शन है वो राइट हो जएगा चलिए अगला कोस्ट ने वीर सत्सई के लेखक है वीर सत्सई के लेखक ओप्शन है कनेयलाल सेटिया सुरियमल मिसरन बांक की दास चंदरवर्दाई तो दोस्तों जो वीर सत्सई है इनके लिखक है सुरियमल मिसरन यानि कि इसका बी ओप्शन राइट हो जएगा चलिए अगला कोस्ट ने डोला मारूरा दुआ डोला मारूरा दुआ के रचेता है कवी तुलसीदास सारंगदर कवी कलोल मुएनोत नेंसी तो दोस्तों जो डोला मारूरा दुआ है इनके रचेता है कवी कलोल यानि कि इसका सी ओप्शन राइट हो जएगा चलिए नेस्ट कोस्टन है शिरी सर्ष्वती पुस्तकाले जो ए लब्वे एवं दुरलब साइत्य का ए परतीन खजाने कहां अस्तित है ओप्शन आपके सामने लाड़नो नागोर शिरी डुंगरग चुरू साब पुरा बिलवड़ा फतेपुर शिकर तो दोस्तों यह फतेपुर शिकर मिश्तित है डी ओप्शन आपर है राइट हो जाएगा चलिए नेस्ट कोस्टन पर चलते हैं सिशुपाल वद संसकर्थ माकावे के रचेता माकवी माग दोस्तों जो सिशुपाल वद है इनमाल में था यानि किसका डी ओप्शन राइट हो जाएगा चलिए नेस्ट कोस्टन है निमन में से किस स्थान पर राजस्तानी बासा साइट्ते अकादमी का मुख्यले है राजस्तानी बासा साइट्ते अकादमी का जो मुख्यले वो कहां पर है आपको यह बताना है जोद क्यों सी बसा है जिसे आठमी अनुसूची में इस्तान नहीं मिल पाया है वहत धिंसल धान देना दोस्तों जो आठमी अनुसूची यह बसा से समधीत है okay हूट और इसमें कोन और सी बसा को अभी तक सामिल नहीं किया गया इन ओपशन के दार पर बताना है राजस्तानी संसकर्थ बंगाली उडिया तो दोस्तों जो अपनी बासा है राजस्तानी इसको आठमी अनसूची में सामिल नहीं किये गया यानि कि यहां पर ए ओप्षन राइट हो जाएगा चलिए नेस्ट टोस्टन है ब्रजबासा के बारे में सत्य है सत्य कथन बताना है दोस्तों ब्रिजबासा के बारे में option है यह मुख्यत है बर्थपूर दोलपूर में बोली जाती है यह मुख्यत है कोटा बुंदी में बोली जाती है यह मुख्यत है जेप्रजोदपूर में बोली जाती है उक्त कहीं नहीं तो दोस्तों जो ब्रजबसा है यह मुक्केत है बर्थपुर, दोलपुर में बोली जाती है यानि किसका ऐ option सत्य है चलिए नेक्ट कुस्टन है जिस बोली में चै उर छै का उचारन से हो जाते है दयान देना चै उर छै का उचारन से हो जाते है कोन सी बोली है वो? उप्सन है मेवाडी, बागडी, रागडी यह सबी तो दोस्तों जो बागडी बस है बोलिए इसमें चै और चै का उचारण सै हो जाता है तो इसका B उप्सन है आपर है राइट हो जाएगा चलिए next question है राजस्तानी सोध संस्तान जो की जौधपुर में कारे रहते है अगर चन्द नाटा नरायनसिंग बाटी नरपती नालय कौमर्ब कोटारी तो दोस्तों इसके संचलब थे नरायनसिंग बाटी यानि किसका B उप्सन रायक हो जएगा चलिए next question है व्रैद कथा कोश एवं कुवल्यमाला परसिद गरंथ किस बहसा में लिखे गए हैं व्रैद कथा कोश कुवल्यमाला ये परसिद गरंथ है दोस्तों आपको बताने हैं ये किस बहसा में लिखे गए हैं तो ये लिखेंगे संस्कर्थ बहसा में यानि किसका A option है राइट सुरियमलमिसरन, कविराज स्यमलदास, तो दोस्तों वंस बास करे इनके रचेता सुरियमलमिसरन है, यानि किसका C-Option राइट हो जाएगा, चलिए नेश्ट कोष्चन है, चारण से लिए दूसरे किस नाम से जानी जाती है, इपोर्टन कोष्चन है दोस्तों, जो चारण से ल निमन में से कौन सी मारवाडी बसा का साहित्यक रूप है जो मारवाडी बसा है दोस्तो इसे अगर साहित्य में लिखा जाए तो वो साहित्यक रूप कौन सा है ये आपको बताना है ओप्सन है पिंगल अप ब्रंस ब्रज डिंगल तो दोस्तो मारवड़ी बसा का साहितिक रूप है डिंगल यानि किसका D option right होजेगा तो दोस्तो ये थे most important 35 question अब बात कर लेते हैं दोस्तो जो पुरुवे की वीडियो में आपसे question पुछा गया था उसके बारे में पुरुवे की वीडियो में आपसे question पुछा गया था कि राजस्तान में जनसंक्या के आदार पर सरवादिक बोली जाने वाली बसा है और दोस्तो इसका लगबख स्टूडेंट्स ने उत्तर दिया मारवड़ी जो की गल्थ था सरवादिक बोली जाने वाली बसा जनसंक्या के अदार पर डुंडाडी है यानि कि इसका A option राइड था और आपको याद रखने है दोस्तो डुंडाडी है यह जेपुर दोस्ता टोंक वाले छेतर में बोली जाती है आप सभी को मालूम है जेपुर जिले यहाँ पर सम्थिंग 10% पूरे राजस्तान की जनसंक्या निवास करती है अगर बात करें मारवाड़ी के दार पर बोली जाती है तो इसका A option राइट था बात करते हैं दोस्तों और यह जिसका जवाब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में कोस्टन है राजस्तानी बासा का पहला व्याकरन किन के द्वारा लिखा गये है अपके सामनी है र भुषा ंदर सूपपा, करणल जम ऩोड, जोर्ज अब्राएम गिरियार्शन, सुर्यमल मिस्रे, तो दोस्तों इस कवेशन का जवाब आप वीडियो के कमेंट बोक्स में जरूर है, आपको यह